तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। राजस्थान में RSMSSB librarian grade third का एग्जाम सफलतापूर्वक कंडक्ट करवाया गया। एग्जाम होने के साथ ही बहुत सारे छात्रों के मन में बहुत सारे डाउट है, साथ ही बहुत सारे क्वेश्चंस है, तो उन्हीं क्वेश्चंस और डाउट को लेकर आज का ये वीडियो हमारा होने वाला है। जैसे कि Negative Marking किस प्रकार से इफेक्ट करने वाली है, आखिर Negative Marking के साथ आप अपना फाइनल स्कोर कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, साथ ही एक बाय थर्ड यानी कि वन बाय थर्ड जो Negative Marking है वो आपके फाइनल स्कोर के ऊपर किस प्रकार से अफेक्ट करने वाली है, किस प्रकार से प्रभाव डालेगी, इसी के बारे में ये वीडियो आज का होने वाला है। जैसे कि सुनीता मीना का एक कमेंट है कि सर Negative Marking के बारे में बताओ प्लीज़। प्रीतेश मीना जी का एक कमेंट है कि सर Negative Marking कैसे कैलकुलेट करते हैं। अर्जुन सिंह जी का एक कमेंट है कि sir one by third negative marking के बारे में कुछ बताएं। तो इन सभी को लेकर आज की वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। उसके पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऑल बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे तरफ से जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी, जो नए वीडियो होंगे, उनकी नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। देखिए, हमने एक मैथमेटिकल calculation यहाँ पे प्रेजेंट की है कि आखिर आप अपना स्कोर किस प्रकार से कैलकुलेट कर पाएंगे। आपका जो पेपर हुआ था लाइब्रेरियन का, उसमें टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे गए थे और टोटल मार्क्स जो थे वो तीन सौ थे, यानी कि एक क्वेश्चन को दो मार्क्स थे। लेकिन हम जो ये calculation कर रहे हैं ये क्वेश्चन के हिसाब से कर रहे हैं। सो हम यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है डेढ़ सौ मान के चलते, क्योंकि यही आए थे आपके पेपर में। अब डेढ़ सौ में से अगर हम माने एग्जाम्पल के तौर पर आपने अगर सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, यानी कि सौ मार्क्स के आप आंसर दे के आए, जिसमें से आपके टोटल रॉन्ग क्वेश्चन जो है अगर बीस होते हैं, यानी कि आपके बीस क्वेश्चन जो है गलत हो जाते हैं, तो आपके टोटल करेक्ट आंसर जो होंगे वो होंगे अस्सी, यानी कि आपके टोटल अस्सी क्वेश्चन जो है वो आप सही करके आए हो, यानी कि आपके अस्सी क्वेश्चन सही है। तो आप ऐसा नहीं मान सकते कि 80 मेरे मार्क्स, यानी कि अगर आप 80 को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो से गुणा करेंगे तो 160, यानी कि आपके 80 क्वेश्चन करेक्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक बाई थर्ड आप देख सकते हैं वन बाई थर्ड की Negative Marking है, तो ये आपको माइनस करना होगा। तो इसीलिए जो भी आपके मार्क्स बनते हैं नेगेटिव जो आपके गलत क्वेश्चन किए हैं उनको माइनस, उनको घटाने के बाद उसको आप जितने भी आपके नंबर है क्वेश्चन यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं टोटल 20 क्वेश्चन गलत थे, तो यहाँ पे 20 और गुणा करेंगे वन बाय थर्ड से, और जो आंसर आएगा आपका वो हो गया आपके टोटल क्वेश्चन सही, यानी कि इतने आपके क्वेश्चन जो है वो आपने सही करके आए हैं। इसको आप इंटू टू यानी कि दो से अगर आप गुणा कर देंगे तो आपके जो है वो एक्चुअल मार्क्स बन जाएंगे जो आपके क्वेश्चन में आपको देखने को मिल सकते हैं। जिस प्रकार से जो हमारा बोर्ड है वो जल्द ही एक आंसर की जारी करेगा, तो उस आंसर की के बिहाफ के ऊपर आप इस, इस तरीके का ये फॉर्मूला है टोटल, इस फॉर्मूले के आधार के ऊपर आप अपने मार्क्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे one by third negative marking जो है वो इफेक्ट करने वाली है। अगर यहाँ पे आपके one by fourth negative marking है तो यहाँ पर आपको वन बाई फोर्थ का गुणा कर देना है जितने भी आपने क्वेश्चन गलत किए हैं, और उसको आपके जो सही क्वेश्चन है उस पर से माइनस कर देंगे तो आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा यानी कि आपके टोटल मार्क्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये इस तरीके का सिंपल calculation है, आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। आंसर के आने के बाद आप ऑफिशियली इसको चेक कर सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। सो ये थी एक वीडियो डिटेल कि किस प्रकार से आप अपने मार्क्स कैलकुलेट कर सकते हैं। सो इसी तरीके की नई जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you so much.